हेलो दोस्तों, Easy to Design में आपका ज़ागत है, आज हम सिखेंगे sketch pattern में circular sketch pattern क्या होता है और इसे कैसे यूज करते हैं, तो चलिए through करते हैं, हमें एक प्लेंट सलेक्ट करना होगा, तो हम top plan कर लेते हैं यहां पर circular sketch pattern command का icon दिया गया है उसे जानने के लिए linear sketch pattern के बगल में एक छोटा सा icon है इस पे click करें तो देखिए circular sketch pattern इस पे click करें तब आपका circular pattern active हो गया पर हमें एक sketch profile बनाना होगा जिसे हम pattern करेंगे तो हम simple सा circle command की मदद से एक circle draw कर लेते है circular sketch pattern circular sketch pattern में क्या होता है कि आपको एक center point select करना होता है जिसके around pattern होता है यहां पर हम origin point को as a center point मान लेते हैं हमने origin point लिया है और y भी 00 है अब आता है angle इसमें दो angle होता है पहला है a1 और दूसरा है a2 पहले हम a1 के बारे में जानते हैं यहां दर्साता है कि हम जो pattern कर रहे हैं वो पूरा 360 degree पर कर रहे हैं और a2 यह दर्साता है कि जो sketch बना हुआ है वो 270 degree पर pattern हो रहा है यह आप देख पा रहे होंगे यह direction अगर हम इसे 180 degree कर देंगे तो देखिए यह side हो गया अगर हम इसे 0 degree कर देंगे तो देखिए यह side हो गया तो हमें नीचे की side चाहिए तो हमें 270 degree enter करना होगा यहाँ पर equal spacing जो हमारा pattern हो रहा है वो equal spacing में pattern होगा अगर हम इसे untick कर देंगे तो यह equal नहीं रहेगा तो हम equal ही रखेंगे तो इस box में click करेंगे दूसरा dimension radius यह जो radius बनेगा यहाँ से यहाँ तक वो dimension so करेगा अगर आप इस box को tick रखेंगे तो उसके बाद आता है number of count कि आप कितना pattern करना चाहते हैं तो जैसे हम 5 कर लेते हैं या 6 कर लेते हैं उसके बाद display instance count अगर आप इसे टिक करेंगे तो यहाँ पर show करेगा यह कितना number of count pattern हुआ है उसके बाद आता है यह radius कि आपने जो sketch ड्रॉग किया है उसका radius आप कितना चाहते हैं इस point से इस point का हम यहाँ पर 60 एंटर करेंगे ओके कीजिए तो देखिए यह 60 का radius यह number of count 6 एक और example से देखते हैं एक circle ड्रॉप किती है छोटा circle circular sketch pattern select किजिए center point इसको हम करते हैं 270 डिग्री एंटर select किजिए sketch आप इसे चाहें तो number of counts बढ़ा सकते हैं 6,7 ok यह देखिए यह pattern तो हुआ पर यह 270 डिग्री तक ही हुआ क्योंकि हमने 360 नहीं चूज किया था आप चाहें तो इसे reverse भी कर सकते हैं तो देखिए दूसरा circular pattern select किजिए center point select किजिए sketch यहाँ पर अब select किजिए minus 270 enter number of counts 6,7 इसका कीजिए radius 90 degree enter ok कीजिए तो देखिए हमने जब plus 270 लिया था तो यह इस side में यहां से यहां तक 270 डिग्री लिया और जब हमने minus 270 लिया तो यहां से लेके यहां तक 270 एक छोटा सा सर्क्ल सर्कूलर स्केच पैटर select कीजिए center point select कीजिए sketch number of counts 5,6,7 360 degree equal spacing dimension radius यहां पे 140 degree radius 8,9 यहां पे instance to skip इसका मतलब होता है कि आप जो पैटर्न किये हुए हैं उसमें से किसी एक को या किसी दो को या किसी को भी आप remove करना चाहते हैं तो आप instance to skip बाले बॉक्स में click करें और आप जिसे remove करना चाहते हैं जिसे रिमूव करना चाहते हैं तो इस पे click करें इसे remove करना चाहते हैं तो इस पे click करें और OK करें तो देखिए यह remove हो गया यह था circular sketch pattern बहुत असान है और बहुत useful tool है तो आप प्रैक्टिस करते रहें दोस्तों हमें बताएं आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है लाइक करें, कॉमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें आपका कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यबाद